तो Java लैंग्वेज सीखने की सीरीज में आज हम लोग देखने वाले हैं Hierarchical Inheritance. तो Hierarchical Inheritance में बेसिकली क्या होता है, आपके पास एक पेरेंट क्लास होगा और उसके more than one child class होंगे। मतलब यहाँ पे मल्टी लेवल नहीं होगा। यहाँ पे यदि आप आओगे इसमें तो देख सकते हो एक पेरेंट क्लास है, इसके दो चाइल्ड क्लास है, मतलब more than one child class आप यूज कर सकते हो एक पेरेंट क्लास का। इसी को आप बोल देते हो हायरार्किकल। ऑल राइट, तो यहाँ पे देखिए पेरेंट क्लास का जो प्रॉपर्टी एंड बिहेवियर होगा वो एक्सेस कर लेगा चाइल्ड वन, उसी को एक्सेस कर लेगा चाइल्ड टू। मतलब ये child one and child two जो है वो इंडिपेंडेंट है, लेकिन ये प्रॉपर्टीज एक्सेस कर रहा है पेरेंट क्लास को, दोनों के सेम पेरेंट है। तो यहाँ पे इसका खुद का प्ले है, इसका वॉक है और पेरेंट वाला ईट है और नेम है। तो चाइल्ड वन भी एक्सेस कर सकता है पेरेंट वाले डेटा को जो कि है नेम और ईट, इसका खुद का है प्ले, और चाइल्ड टू खुद का है वॉक और इसका है ईट और नेम। तो ये चाइल्ड टू एक्सेस कर सकता है। लेकिन यदि आप बोलोगे कि चाइल्ड टू जो है वो प्ले को एक्सेस कर ले तो वो नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे inheritance हमारा नहीं लग रहा है, inheritance पेरेंट से लग रहा है। ऑल राइट, तो इसका हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं। आ, इससे पहले हम लोग क्या करते हैं, आप चाहो तो डिलीट कर सकते हो, क्योंकि हम लोग सेम नेम लेने वाले हैं पेरेंट और चाइल्ड। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था लास्ट टाइम में, यदि सेम नेम से आप फाइल नेम बनाते हो और वहाँ पे मेंशन कर लेते हो तो उसी नेम से आप क्लास नहीं बना सकते हो। तो यहाँ पे मैं सारे को डिलीट कर लेता हूँ जो भी मैंने बनाया हुआ, आप बैकअप रख लेना या फिर आप दूसरे नेम से क्लास नेम ले सकते हो। तो ये मैंने डिलीट कर दिया है सारे। अब यहाँ पे क्या करता हूँ मैं, एक फाइल बनाता हूँ और इसको कर लेता हूँ hierarchical inheritance, public static void में फिनिश। तो हायरार्किकल में यहाँ पे एक बनाते हैं क्लास, इसको कर लेते हैं पेरेंट, कर ब्रैकेट एंटर, यहाँ पे रख लेते हैं स्ट्रिंग नेम और एक कर लेते हैं void eat, curly bracket enter, S Y S O control space और यहाँ पे ईटिंग। ऑल राइट, उसके बाद यहाँ पे एक चाइल्ड क्लास बनाते हैं, तो क्लास यहाँ पे कर लेते हैं चाइल्ड वन, एक्सटेंड करेगा किसको, पेरेंट को, कर लो ब्रैकेट एंटर, और यहाँ पे सपोज कर लिया वॉइड प्ले, कर bracket enter, S Y S O control space, यहाँ पे कर लेते हैं प्लेइंग।
ऑल राइट, एक दूसरा चाइल्ड बनाते हैं, तो यहाँ पे कंट्रोल वी, चाइल्ड टू, ये किसको एक्सेस करेगा, पेरेंट को, चाइल्ड वन को एक्सेस नहीं करेगा, नहीं तो वो क्या हो जाएगा, मल्टी लेवल। हायरार्किकल में एक पेरेंट दो child, more than one child हो सकता है। तो चाइल्ड वन पेरेंट को एक्सेस करेगा, चाइल्ड टू पेरेंट को एक्सेस करेगा, ये आपस में एक्सेस नहीं होंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग देखते हैं, तो यहाँ पे चाइल्ड वन का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, क्योंकि दोनों एक दूसरे के इंडिपेंडेंट हैं, तो दोनों का यहाँ पे हम लोग अलग-अलग ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। तो सी वन ऑब्जेक्ट बनाया, न्यू, यहाँ पे चाइल्ड वन, ऑल राइट। उसी तरह चाइल्ड टू के लिए भी बना लेते हैं, तो इसी को कर लेते हैं कंट्रोल सी कंट्रोल वी, ये हो जाएगा आपका child two, variable name C two, और यहाँ पे भी चाइल्ड टू। अब देखिए चाइल्ड वन जो है इसका जो ऑब्जेक्ट है एक्सेस कर लेगा नेम एंड ईट को, एंड खुद इसका जो है प्ले। तो यहाँ पे सी वन डॉट नेम यहाँ पे कर लेते हैं sanjeet coder, ऑल राइट। फिर ये एक्सेस कर लेगा सी वन डॉट ईट को जो कि पेरेंट वाला है, और इसका जो खुद का है सी वन डॉट प्ले, तो प्ले को एक्सेस कर लिया। उसके बाद जो सी टू है ये खुद का एक्सेस करेगा और पेरेंट वाले का, तो पेरेंट के थ्रू यहाँ पे कर लेते हैं सी टू डॉट नेम, इसमें कर लेते हैं एलिस कोडर, और सी टू डॉट यहाँ पे पेरेंट वाले को एक्सेस करेगा तो वो है ईट, और इसका जो खुद का मेथड है सी टू डॉट वॉक का, तो वो भी यहाँ पे कर लेते हैं, और यहाँ पे प्रिंट करवा लेते हैं सी वन डॉट नेम और सी टू डॉट नेम। तो यहाँ पे अच्छा ये वॉक होगा, ओके, सेम मेथड नेम हो गया था। तो यहाँ पे S Y S O control space, और ये हो जाएगा सी वन डॉट नेम, इसी को यहाँ से कॉपी किया, कंट्रोल we किया, C two dot name, all right. तो यहाँ पे ये सारे प्रिंट करके दे देगा हमें। तो यहाँ पे right click, run as Java application, तो देख सकते हो यहाँ पे ईटिंग आ गया। अभी हम लोग सी वन के थ्रू एक्सेस कर रहे हैं, तो ये ईटिंग प्लेइंग हो गया। उसके बाद ये सी टू के थ्रू, तो ईटिंग वॉकिंग, ऑल राइट। और यहाँ पे sanjeet coder सी वन के थ्रू, एलिस कोडर सी टू के थ्रू, ऑल राइट। अब यहाँ पे देखिए, यदि यहाँ पे सी टू के थ्रू एक्सेस करना चाहते हो प्ले को, तो वो आप नहीं कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो सी टू डॉट प्ले हमने लिखा, C two जो है वो एक्सेस कर रहा है पेरेंट क्लास को, और प्ले जो है वो पार्ट है सी वन का। तो यहाँ पे देख सकते हो चाइल्ड वन का जो पार्ट है वो प्ले है, और चाइल्ड टू के थ्रू हम लोग एक्सेस करना चाह रहे हैं प्ले को, तो वो एक्सेसिबल नहीं होगा। यहाँ पे ये एरर दे रहा है, क्या बोल रहा है, the method play is undefined for the type child two. और यदि आप इसको रन करोगे तो ये आपको एरर देगा, जावा एप्लीकेशन। यहाँ पे देखिए एरर देगा, क्या दे रहा है देखिए, the method play is undefined for the type child two. Alright, तो ये कंपाइल टाइम एरर दे देगा जब आप उसको एक्सेस करना चाहोगे। ओके, तो यही हो जाता है आपका कॉन्सेप्ट hierarchical inheritance. तो उम्मीद है वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी, सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, happy learning.